आप सभी लोगों का स्वागत है sachitanand Math पे। तो हम इस तरह का सवाल आप लोगों को बताने वाले हैं, यक्स का मान कैसे निकाला जाए। X plus under root x, x plus under root x बराबर नब्बे है तो यक्स का मान क्या होगा, ये बात करना है। तो यदि हम सवाल के जरिए सवाल बनाएं तो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन इसको कम समय में कैसे बनाया जाए ये देखें। तो हम कम समय बनाने के लिए यदि हम प्रत्येक को यक्स के जगह यानी यक्स बराबर हम अस्सी रखें और यक्स बराबर यक्स ही रख, रखने के बाद हम लोग को नब्बे के बराबर मिल जाता है, नब्बे के बराबर मिल जाता है तो हम लोग का सवाल सही है। क्लियर है? तो क्या रखेंगे, यक्स के जगह पे अस्सी रखते हैं। तो हम लोग का सवाल है यही, x plus under root x बराबर नब्बे। तो हम यक्स के जगह पे अस्सी रखते हैं प्लस अंडर रूट अस्सी बराबर नब्बे। तो अंडर रूट अस्सी का मान आप निकालेंगे तो बताइए, उसको निकालने के बाद अस्सी में जोड़ेंगे तो क्या नब्बे हो सकता है? नब्बे हो सकता है। तो अस्सी का आप अंडर रूट मान निकालेंगे। क्लियर है? तो ये होने वाला नहीं है। ये आप भी जानते हैं कि अंडर रूट अस्सी का हम लोग वर्क करते हैं तो होने वाला नहीं है, तो इनको हम छोड़ देते हैं इसलिए कि इससे सही होने वाला नहीं। अगला देखेंगे, अगला इक्यासी है या हम चौंसठ रख लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे चौंसठ रखेंगे प्लस यक्स बराबर नब्बे, तो हम चौंसठ रखेंगे तो यहाँ पे यक्स का मान चौंसठ, तो चौंसठ प्लस और अंडर रूट चौंसठ का मान आपको पता है, इनका निकाल ले बहुत आसान है, तो होगा कितना, आठ होगा बराबर नब्बे। इनको जोड़ेंगे आठ दो दस दो बारह, बारह को दो हाथ में लगा एक छः ए और एक सात, बहत्तर हुआ, यानी ये भी सही नहीं हुआ। तो अपने अनुभव से आप जितना थोड़ा सा समझदारी वाला काम लगाएंगे तो उनके अनुसार आप इसमें से चुनेंगे जो कि हो सकता है और रख के बहुत कम समय में आप बना सकते हैं। तो क्या रखेंगे आप, देखिए रखते हैं हम इक्यासी, क्या रखें, इक्यासी रखते हैं। अब जैसे हम यहाँ पे इक्यासी रखेंगे प्लस अंडर रूट कितना है इक्यासी बराबर नब्बे, तो इक्यासी के लिए इक्यासी रखेंगे प्लस और इक्यासी अंडर रूट इक्यासी है तो उसका मान कितना हो जाएगा, नौ होगा। तो हम यहाँ पे नौ रख लेते हैं। क्या देखिए क्या बराबर हुआ, तो कहेंगे नौ एक दस को जीरो हाथ में लगा एक और आठ एक नौ, यानी राइट हैंड साइड यानी राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड यानी बायां पक्ष और दायां पक्ष दोनों बराबर हो गया, तो हम लोग कहेंगे इनका ऑप्शन कौन है, बी नंबर सही। तो इस तरह यक्स का मान दिया हो तो उसको बहुत लांग नहीं करेंगे, अपने से अब थोड़ा आपको समझ में आ गया होगा कैसे करेंगे, करने के बाद बहुत कम समय में आप इनको बना सकते हैं। अगला सवाल देखिए, आप देखिए इनमें वहां पे तो अंडर रूट केवल एक ही था, लेकिन अब इस सवाल में देखेंगे इसका नाम क्या है। तो देखिए इनका नाम क्या है आप जानेंगे, पहले इनका नाम का जो इंग्लिश में कहना चाहे तो कहेंगे शर्ट्स एंड, क्या कहेंगे, surds and indices, surds and indices. और हिंदी में कहेंगे इनको सतत करणी। क्या कहेंगे, सतत करणी हिंदी में कहेंगे और इंग्लिश में शर्ट्स एंड इंडिसेज कहेंगे। तो इनका परिचय आपको बता दें। आप देखिए हम इनको ये वाले सवाल को बना के आपके पास भेज चुके हैं, इनको आप देखे होंगे। और यदि आप देखेंगे कि यदि इनका वर्ग करने के यानी इनका क्यूब करने पर इनके बराबर होता है, इनके बराबर होता है, और वही संख्या इनमें बार बार तीन बार रिपीट करती हूँ, बार बार तीन बार रिपीट करती हूँ, तो इनका मान क्या होगा, आपको क्या मिलने वाला है, सात बटे चौबीस मिलेगा। क्या मिलेगा, सात बटे चौबीस। तो सबका मान वही मिलेगा, सबका मान वही मिलेगा। तो आप इसको हल कर सकते हैं। तो ये दोनों सवाल एक ही है और इनको आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इनका मान वही मिला कि नहीं। तो हम एक ऊपर वाला हल करके दिखा देते हैं और सब ये वही सवाल है, बस करना क्या है और इनका रूल्स और नियम देखिए। अब देखिए इस तरह का सवाल, जैसे अब यहाँ पे x का मान बताना है, फाइंड x यानी x का मान निकालना है, तो हम यहाँ दोनों पक्ष लिखेंगे कि दोनों पक्षों में वर्ग करने पे, अब इनका हम इसी जगह वर्ग करते हैं और इनका भी करेंगे। अब जैसे इनका वर्ग करेंगे तो ये वाले रूट से फर्स्ट रूट कैंसिल हो जाता है, फर्स्ट रूट कैंसिल, तो बच्चा कितना, तीन बचेगा, अंडर रूट तीन और अंडर रूट तीन बचा। और इधर कितना हुआ, जैसे उनको हल करेंगे तो ई के पावर यम और इनके पावर एन हो तो ए के पावर यम इंटू एन, ये फार्मूले के तहत ये सवाल हल हो जाता है। तो हम उनको क्या बनाएंगे, सत्ताईस टू एक्स हो जाएगा। कितना होगा? सत्ताईस के पावर टू एक्स। अगला स्टेप, फिर हम इनको वर्ग करते हैं। कहाँ करेंगे? दोनों पक्षों में वर्ग करने पर। तो दोनों पक्षों में वर्ग करेंगे तो ये ती, तीन का वर्ग करेंगे तो कितना बनता है? नौ बनेगा। तो हम यहाँ पे नौ लिखेंगे और एक बार और रूट वाला इनसे कैंसिल हो जाता है तो मिलेगा क्या? रूट कटा तो तीन मिला और अंडर रूट तीन बचा है बराबर सत्ताईस के पावर, ये देखिए दो से गुना करेंगे तो चार एक्स होता है ना, ए के पावर एम इंटू पावर के पावर एन, तो हम लोग उनके तहत अभी बताए थे। तो अब यहाँ पे फोर एक्स होगा, कितना हुआ? फोर एक्स हो गया ना। अब हम लोग ये इनका गुना करेंगे तो कितना होगा? सत्ताईस होगा। तो सत्ताईस अंडर रूट तीन बराबर सत्ताईस फोर एक्स हो गया। अब हम सत्ताईस से दोनों पक्षों में भाग दे दें ताकि हम लोग का यक्स यानी किसका मान निकालना है, यक्स का मान निकालना, तो छोटा किया जाए। तो हम दोनों पक्षों में सत्ताईस से भाग देंगे। जैसे सत्ताईस से भाग देंगे तो ये वाला पार्ट कट जाता है, लेकिन इधर वाला पार्ट देखिए इनके पावर फोर यानी चार एक्स है, तो इनके पावर कुछ नहीं है तो ये कटने वाला नहीं है, तो इनको उसी तरह छोड़ा जाए तो बचेगा अंडर रूट तीन बराबर सत्ताईस के पावर चार एक्स, और यहाँ नीचे यहाँ कुछ ना हो तो प्लस वन रहता है, कितना रहता है? प्लस वन, और ऊपर जाएगा तो माइनस वन होगा, कितना होगा? माइनस वन। जैसे देख लीजिए ये किस तरह होता है, यहाँ पे सत्ताईस के पावर फोर एक्स है और नीचे से जैसे ये वाला प्लस वाला ऊपर गया तो सत्ताईस के पावर माइनस वन, और जब दोनों बेस समान हो तो क्या होता है, घातांक में पावर जुट जाते हैं, तो सत्ताईस के पावर होगा चार यक्स माइनस वन, ये वाला पार्ट होगा। उसी तरह हम इनको कर दिए। अब हम आगे इनको कैसे बढ़ाया जाए, देखिए अब हम इनको हल करते हैं तो ये इनका वर्ग करेंगे दोनों पक्षों में वर्ग करने पर, ठीक है। तो जैसे दोनों पक्षों में वर्ग करेंगे तो अंडर रूट तीन है तो तीन हो जाएगा, बचा इधर कितना? सत्ताईस। अब वर्ग करेंगे यानी तो चार दूना के आठ होगा, आठ यक्स और माइनस दो। क्लियर है? अब हम इनको बेस समान करने के लिए क्या करेंगे कि तीन के पावर तीन लिख सकते हैं। क्यों? कि हम लोग का ये बेस सामान्य हो जाए ताकि इनको छोड़ दें और हम यक्स का मान निकाल लें। सही बात, यक्स का मान निकाल लें और बेस को छोड़ दें। तो बचा कितना था हम लोग का यहाँ पे? आठ यक्स माइनस टू। तो तीन बराबर हो गया तीन, और तीन का इनमें गुना करेंगे तो चौबीस यक्स, और यही तीन का इधर करते हैं तो माइनस छः होगा। क्लियर है? अब देखिए दोनों बेस समान हो गए, लेकिन इनकी पावर प्लस वन है, प्लस वन है। तो जैसे हम इनको छोड़ देते हैं तो बराबर का इधर देखिए कितना बचा है, इधर कितना बचा है बराबर का, एक तरफ तो चौबीस यक्स माइनस छः और बराबर इधर एक बचा है। अब इनको बराबर को अचर को हम एक तरफ ले चलते हैं, अचर को एक तरफ और चर और अचर एक में है तो एक तरफ करें। अब इधर बनता है चौबीस यक्स और ये दोनों एक तरफ ले जाएंगे तो माइनस छः और माइनस वन, चौबीस यक्स बराबर हो गया, इनको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस सात, कितना हो जाएगा माइनस सात। क्लियर है? तो अब जैसे यहाँ पे माइनस सात एक तरफ इनको कर दिए तो हो गया, या हम या माइनस प्लस को हम एक तरफ लेके आ जाएं तो वो हो जाएगा कितना, धनात्मक हो जाएगा। कितना होगा, धनात्मक। तो हम प्लस को यदि हम इस पक्ष में लेके जाते हैं तो यहाँ से पहले प्लस था और ये भी माइनस है तो इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो उस केस में हम लोग का बन जाता है प्लस सात। यहीं पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि बराबर का जब उस पक्ष कोई अंक जाता है तो उनका साइन चेंज हो जाता है, तो हम लोग का सात हो जाएगा। तो यक्स बराबर हुआ सात बटे में चौबीस, यही इनका उत्तर हो जाता है। तो यक्स का मान मिला सात बटे में चौबीस। तो जो हम सवाल लाए दिखाए थे अंडर रूट पाँच अंडर रूट पाँच अंडर रूट पाँच बराबर एक सौ पच्चीस, उसका भी मान वही होगा। अंडर रूट छः और अंडर रूट छः और अंडर रूट छः बराबर दो सौ सोलह के पावर एक्स, तो सबका मान यही मिलेगा, यक्स बराबर सात बटे चौबीस। यदि ये सवाल समझ में आया तो एक लाइक और कमेंट कीजिएगा। इसके लिए धन्यवाद बड़े भाई।